एक गांव में रम्या और राजू नाम के पति पत्नी रहा करते थे। उनके दो बच्चे थे, कीर्ति और बालू नाम के। राजू हर दिन गाय को चराने ले जाता और गाय से ही कमाकर वो अपना घर चलाया करता था। एक दिन हर रोज की तरह राजू गाय को अपने साथ लिए जंगल चराने के लिए ले गया, पर देर रात होने तक भी वो घर वापस लौटा नहीं तो रम्या को उसकी बहुत चिंता होने लगी। कृष्ण जी की मूरत की ओर देखकर, हे कान्हा, मेरा सारा परिवार सिर्फ आपकी ही पूजा करता है। हर दिन गाय को घास चराने ले जाने वाले मेरे पति इस समय तक रोज लौट आते हैं, पर आज अभी तक लौटे नहीं। गांव वाले कह रहे थे कि जंगल में बाघ का खतरा बढ़ता जा रहा है। यूं रम्या घबराई सी भगवान की प्रार्थना कर रही थी तो उसे कीर्ति और बालू ने देखा। माँ, क्या हो गया माँ? बाबूजी अब तक घर क्यों नहीं लौटे और तुम रो क्यों रही हो? माँ, हमें डर लग रहा है। कीर्ति भी डर कर कह रही थी कि तभी राम नाम का एक आदमी उनके घर पर आया। तेरा पति राजू आज हर रोज की तरह गाय को चराने ले गया था ना जंगल। सुना है बाघ ने गायों पर हमला करना चाहा, राजू उन्हें बचाने की कोशिश में खुद बाघ का शिकार बन गया बेटा। रम्या ने अपने पति की अंतिम संस्कार की विधि पूरी करवाई। यूं ही समय बीतता रहा। रम्या घर पर ही खाने की पत्रोलियां बनाकर बाजार में बेचकर पैसे कमाने लगी। यूं एक दिन बालू अपनी माँ के पास आकर कहने लगा, माँ, तुम हम दोनों के लिए दिन रात एक कर पत्रोलियां सिल रही हो ना? माँ, इससे तो तुम्हारी सेहत बिगड़ेगी और इससे कोई ज्यादा फायदा भी नहीं होने वाला। माँ, इसलिए मैंने एक निर्णय लिया है, मैं बाबूजी की तरह आज से गाय को चराने के लिए जंगल ले जाया करूँगा, तो तुम्हारी थोड़ी मदद हो जाएगी माँ। तुम्हारे पिताजी के साथ जो हुआ उसे सोचकर ही मेरे हाथ पैर कांपने लगते हैं। अब मैं तुम्हें वहाँ जाने नहीं दूंगी। माँ, हम जिन भगवान कृष्ण की श्रद्धा से पूजा करते हैं वो भी तो गाय को ही चराया करते थे ना। बाबूजी के साथ ऐसा हुआ तो ये जरूरी तो नहीं कि हमारे साथ भी ऐसा ही कुछ हो। वैसे भी माँ, आप ही तो कहते हो ना कि जो जब जैसे होना है सब कान्हा की मर्जी से होता है। यूं कीर्ति ने कहा। उसकी बात सुन रम्या कृष्ण जी की मूर्ति के पास गई। हे कान्हा, आप ही के भरोसे मैं अपने दोनों बच्चों को जंगल भेजने के लिए तैयार हो रही हूँ। उन दोनों की रक्षा करना भगवान। यूं रम्या ने सारा भार कान्हा पे डाल दिया। अगले ही दिन से कीर्ति और बालू अपनी गायों को लेकर जंगल जाने लगे। शाम होने पर अपनी माँ के लिए पत्रोलियां सिलने पत्ते भी ले जाया करते। यूं ही दिन बीतते रहे। फिर आया krishnashtami का दिन। बालू, कीर्ति, आज krishnashtami है। मैंने सोचा था आज घर में बहुत सारी चीजें बनाऊंगी। मेरे बाल कृष्ण के लिए उनकी मनपसंद हर व्यंजन बनाऊंगी, पर मेरे हाथ में फूटी कौड़ी भी नहीं। घर में थोड़ा भी अनाज नहीं जिससे मैं थोड़ा नैवेद्य बना सकूं।
माँ, हम जिनके गाय चराने जंगल ले जाते हैं ना, उन्होंने कहा कि आज वो हमें पैसे देंगे, तो आज हम जल्दी से जाकर गाय को घास चराकर शाम में जल्दी लौट कर आएंगे और उन्हें उनके गाय लौटाकर हम पैसे लेकर आएंगे। दीदी चलो चलते हैं। फिर कीर्ति और बालू साथ में गायों को घास चराने के लिए जंगल ले जाने के लिए घर से निकल पड़े। अरे ओ बालू जल्दी चल, शाम में जल्दी घर वापस लौटना भी है ना, जल्दी चल, गायों को घास काफी नहीं होगा। यूं वो आवाज लगा ही रही थी कि अचानक उनका पुराना सा घर ढहकर कीर्ति पर गिर पड़ा। कीर्ति उस मलबे के अंदर फंसी हुई थी। बालू यह सुनकर दौड़कर बाहर निकला। बालू ने बहुत कोशिश की कि कीर्ति के ऊपर गिरे मलबे को हटा पाए, पर वो ऐसा नहीं कर पा रहा था। कृष्णा! कृष्णा को आवाज लगाई। उनके घर पर रही कृष्ण मूर्ति से एक रोशनी निकली जो सीधे जाकर बालू के अंदर समा गई। और क्या था, बालू कान्हा के रूप में बदल गया। अपने एक ही हाथ से मलबे को हटाया और कीर्ति को बचा लिया। कीर्ति को बालू ने उठाकर घर में खटिए पर सुला दिया। अपने मुकुट में रहे मोर पंख को कान्हा ने कीर्ति के घावों पर घुमाया। पल भर में कीर्ति के सारे घाव गायब हो गए। उसके बाद कान्हा ने उसी मोर पंख को पूरे घर में घुमाया। पुरानी शिथिल होने वाली वो झोपड़ी एकदम से एक पक्का घर बन गया और घर में धन से भरे तीन संदूक भी प्रकट हो गए। एक में सोना, एक में जवाहरात और एक में पैसे थे। रम्या, कीर्ति, मैं तुम्हारे घर का बाल कृष्ण हूँ। तुम सभी बरसों से मेरे भक्त हो ना? मेरे भक्त की रखवाली करना मेरी जिम्मेदारी है। जब मेरे भक्त संकट में होंगे, मैं बिना पल गवाए उनके पास आ जाता हूँ। अब तक जिस दरिद्रता के साथ तुम जिए हो, उसका अंत हो चुका। अब से तुम सब सुखी जीवन जियोगे। और हाँ रम्या, तुम मुझे तरह तरह के व्यंजन बनाकर खिलाना चाहती थी ना, अब तुम बनाने लग जाओ। रम्या का हृदय गदगद हो उठा। वो तुरंत संदूक में से कुछ पैसे लेकर और जरूरी का सारा सामान लाकर पंच पकवान तैयार किया और कान्हा को भोग चढ़ाया। तब कान्हा के रूप में रहा बालू उसके पास बैठकर हर चीज चख रहा था। आहा, मैं तो संतुष्ट हो गया। अब अगर मुझे थोड़ा खाने के लिए माखन मिल जाए तो मेरा मन तृप्त हो जाएगा। कान्हा, तुम्हें माखन खाना है तो पल भर के लिए रुक जाओ, मैं अभी तुम्हारे लिए माखन लेकर आती हूँ। घर के एक कोने में मटके में बांध कर रखा मक्खन कीर्ति लेकर आई। कान्हा ने सारा मक्खन चट कर दिया और बालू के शरीर से निकलकर वापस उस मूर्ति में समा गए। रम्या ये सोचकर गदगद हो रही थी कि उसकी बेटी की रक्षा करने के लिए खुद कान्हा उसके बेटे के शरीर में उतर आए और उसकी रक्षा की। रम्या ने उस धन से बहुत सारी गाय खरीदी। उन्हीं का दूध बेचकर कृष्ण भक्ति करते हुए वे सभी खुशहाली से जीवन बिता रहे थे।
एक गांव में बालू और कीर्ति नाम के दो बच्चे रहा करते थे। उनके माता पिता सुजाता और वीर थे। वे बहुत ही गरीब थे, पर वे दोनों ऐसा कुछ भी नहीं जताते जिससे उनके बच्चों को इस बात का पता चलता। एक दिन रक्षाबंधन के अवसर पर कीर्ति अपने पिता के पास आई और बोली, बाबूजी, कल रक्षाबंधन है ना, तो मैं बालू के लिए राखी खरीदने मार्केट जा रही हूँ, मुझे पैसे दो ना बाबूजी।
हाँ बेटा जरूर, बस अभी देता हूँ।
दूसरी ओर बालू सुजाता के पास पहुंचा और बोला,
माँ, कल रक्षाबंधन है ना, जब दीदी मुझे राखी बांधेगी तो मुझे उसे कुछ देना तो होगा ना। मैं उसे कोई उपहार देना चाहता हूँ जिसके लिए मुझे पैसों की जरूरत है। अगर तुम मुझे पैसे दोगी तो मैं बाजार जाकर उपहार ले आऊंगा।
हाँ हाँ बेटा, तू यही रुकना, मैं अभी बाबूजी से पूछ कर आती हूँ। सुजाता ये कहकर अपने पति के पास जाने के लिए निकली। वहाँ वीर कुछ सोच रहा था। क्या हुआ, आप क्या सोच रहे हो?
क्या बताऊं सुजाता, हम दोनों ने तय किया था कि अपने हालातों के बारे में बच्चों को कभी मालूम नहीं होने देंगे, पर मुझे लगता है हम उनकी छोटी छोटी इच्छाएं भी पूरी नहीं कर पा रहे हैं। अभी कीर्ति बिटिया ने मुझे राखी खरीदने के लिए पैसे मांगे, मेरे पास इतने पैसे भी नहीं हैं। यही सोच रहा था सुजाता।
अभी अभी बालू मेरे पास आकर कीर्ति के लिए उपहार देने के पैसे मांग रहा था, यही बात बताने मैं आपके पास आई थी। यूं उदास होकर सुजाता ने पति से कहा। दोनों अपने हालातों को सोचकर दुखी खड़े थे। सुजाता ने कुछ सोचा और अपने कमरे में जाकर कुछ तरह तरह के धागे इकट्ठे किए। उन धागों को एक दूसरे में पिरोकर उसने किसी तरह एक सुंदर सी राखी बना ली। घर में रहे थोड़े बहुत आटे से उसने मिष्ठान्न बना लिया। ये देख
सुजाता, तुम्हारी समझदारी की वजह से एक रुपए के खर्च के बिना भी ये मुश्किल तो टल गई। सुना है शहर में एक स्कूल है जहाँ पर फीस बहुत ही कम लेते हैं और सुना है बच्चों को बहुत ही अच्छे पाठ पढ़ाते हैं। मैं सोच रहा था अपने बच्चों को पढ़ने वहीं भेजेंगे।
हाँ, हम ऐसा ही करते हैं। हर दिन इतनी मेहनत कर दो तीन किलोमीटर पैदल चलने से तो अच्छा है ये दोनों वही शहर में हॉस्टल में रहें और वहीं पर दोनों अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे। पर इस बारे में हम बच्चों को रक्षाबंधन के बाद ही बताएंगे। फिर कीर्ति और बालू बहुत अच्छे से तैयार होकर वहां पर आए। बालू, चल मैं तुझे राखी बांध देती हूँ।
हाँ दीदी, आ रहा हूँ। दरअसल माँ ने ना एक नई सी मिठाई बनाई है, बस मैं वो लेकर ही आ रहा हूँ।
बालू मिठाई लेकर अपनी दीदी के पास आया। जब कीर्ति बालू को राखी बांध रही थी तब माँ बाबूजी उन दोनों को देख रहे थे। राखी बांधने के बाद वीर ने उन दोनों से कहा,
बच्चों, मैं तुम दोनों का दाखिला एक नए स्कूल में करवाने जा रहा हूँ कल। कल से तुम्हें दो तीन किलोमीटर पैदल चलने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
बाप रे, हमें हॉस्टल में रहना पड़ेगा। ना ना, आप दोनों के बिना मैं नहीं रह पाऊंगा।
यूं उन दोनों बच्चों के बार बार ना कहने पर भी माँ बाबूजी ने अपने दिल पर पत्थर रख उनके भविष्य की सोचकर उन्हें हॉस्टल में भेज ही दिया। वहाँ पर भवानी नाम की एक टीचर थी जो बहुत ही गुस्से वाली थी। हर छोटी बात पर वो डांट दिया करती थी। वो ये भी नहीं देखती थी कि बच्चे बहुत छोटे हैं। गुस्सा आता तो उन्हें मारा करती थी। यूं भवानी के हाथों मार खाते खाते बालू और कीर्ति ने पूरा एक साल वहीं बिताया। देखते देखते राखी का त्योहार आ ही गया।
वैसे तो नाम के लिए मैं और बालू एक ही जगह रहते हैं, पर बालू को मिले तीन महीने हो चुके हैं। कल राखी है, जैसे भी हो मुझे बालू के हाथ में राखी बांधनी ही है। भवानी टीचर को किसी तरह चकमा देकर मुझे अपने भाई बालू के पास जाना ही होगा।
एक और कीर्ति ऐसा सोच रही थी तो दूसरी ओर बालू भी दीदी के बारे में सोच रहा था।
माँ बाबूजी ने तो ये सोचकर हमें यहाँ छोड़ दिया ताकि हम दोनों अच्छे से पढ़ाई कर पाए, पर हम उन्हें कैसे बताएं कि हम यहाँ कितनी तकलीफ में हैं। और सबसे ज्यादा तो भवानी टीचर की वजह से, उनके डर की वजह से तो मैं दीदी से भी नहीं मिल पा रहा। कल तो राखी भी है, मुझे किसी भी तरह दीदी से मिलना ही होगा।
ऐसे बालू भी सोच रहा था। राखी के दिन बालू की क्लास में भवानी टीचर पाठ पढ़ा रही थी, पर बालू यही सोच रहा था कि अगर वो और कीर्ति इस समय घर पर होते तो कितने मजे करते। बालू का भटका हुआ ध्यान देखकर भवानी टीचर उसके पास गई और उसे खूब पीटने लगी। बालू, मैं यहाँ पर गला फाड़ फाड़ कर तुम्हें पाठ पढ़ा रही हूँ और तुम हो कि किसी सोच में डूबे हुए हो। चलो पहले क्लास सुनो। यूं फटकार कर भवानी टीचर ने कहा। दूसरी ओर कीर्ति किसी तरह अपनी क्लास से खिसककर बाहर आने की सोच रही थी। इस समय क्लास में कोई भी नहीं है, मैं किसी तरह तुरंत बालू से मिलने चली जाऊंगी। कीर्ति किसी तरह अपने साथ राखी लिए बालू की क्लास में पहुंची तो देखा वहां पर भवानी टीचर खड़ी थी। कौन हो तुम? भवानी टीचर ने गुस्से से उसकी चोटी पकड़ी और खींचकर क्लास में ले आई।
टीचर टीचर, मेरी बहन है टीचर, उसे मत मारना। वो मुझे राखी बांधने के लिए यहाँ आई है टीचर। अगर आपको मारना हो तो मुझे मारिए टीचर, पर मेरी दीदी को कुछ मत करिए।
यूं हाथ जोड़कर बालू ने विनती की और भवानी टीचर के पैरों में गिर गया।
आज तक एक भी राखी में मैं और दीदी एक दूसरे से दूर नहीं रहे।
ये पहली ही राखी है जब हम दोनों एक दूसरे से दूर थे।
भवानी टीचर को भी उन दो भाई बहनों का प्यार देखकर उन पर बहुत प्यार आया। भवानी टीचर ने पास रहकर कीर्ति के हाथों से बालू के हाथ पर राखी बंधवाई। अपने बैग से एक खिलौना निकालकर बालू को दिया और कहा कि अपनी दीदी को उपहार में दे दे। तुम दोनों का प्यार सच्चे भाई बहन के प्यार का एक उदाहरण है। तुम्हें आइंदा कुछ भी चाहिए होगा तो मुझसे कहना, पर ऐसे बीच क्लास में कभी आना मत। बालू कीर्ति और बाकी सभी बच्चों को राखी की बहुत बहुत बधाइयाँ। यूँ टीचर ने भी सभी को शुभकामनाएं दी। इस तरह बालू और कीर्ति के प्यार ने सख्त भवानी टीचर को भी बदल डाला।